तरह से नहीं अगर समय है ना तो आप इस तरह के स्टॉक्स देखो, क्रिप्टो देखो, प्राइस एक्शन की प्रैक्टिस आप कभी भी कर सकते हो, अपने चार्ट्स एनालाइज करके रख लो। सेम चीज़ तो है, देखिए अपना सपोर्ट हमने इसके ऊपर ड्रॉ कर लिया एंड सपोर्ट ड्रॉ कर देने के बाद में ये अब निकालिए, अपना ट्रेंड एनालिसिस कीजिए, इसके ऊपर प्रैक्टिस कीजिए, बढ़िया है। आप कहीं भी रहो, कुछ भी करो, कभी भी आपके पास समय है निकाल करके अपना मोबाइल या स्क्रीन जो भी आपके पास अवेलेबल है वहाँ से अपने चार्ट्स देखो, एनालिसिस करो, बाद में फिर अपने काम पर लग जाओ। ऐसे क्या है ना, पैरेलल दोनों चीज़ें चलती रहेंगी, आपको रिग्रेट नहीं होगा कि यार समय नहीं है तो हम अपना काम नहीं कर पा रहे हैं या फिर हम अपनी पढ़ाई या प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं। काम भी करते रहो, ये भी करते रहो, पहली चीज़। अब बढ़ते हैं अपने ट्रेड्स की तरफ। देखिए आईसीआईसीआई बैंक को हमने ट्रेड किया था। Hello traders and welcome to the studio members. ICICI bank को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे थे। अडानी को लेकर के और बाकी बैंकिंग सेक्टर्स को लेकर के काफ़ी हलचल थी मार्केट में, उस वजह से हमें आईसीआईसीआई बैंक एक बहुत अच्छी, एक बहुत सही जगह पर लगा। इसको एक्चुअली ट्रेड करने के लिए हम पिछले दो दिन से देख रहे थे, बिकॉज इसके अंदर वॉल्यूम्स के तो ब्रेकआउट हो चुके थे बट प्राइस के ब्रेकआउट नहीं हुए थे। यहाँ पर देखिए ये एक बड़ी सी कैंडल बनी, अगले दिन इसके अंदर मदर कैंडल फॉर्म हो गई, वॉल्यूम तो ब्रेकआउट कर गया बट प्राइस नहीं निकला और अब प्राइस का ब्रेकआउट बाकी था। तो दो दिन से हम देख रहे थे नहीं हो रहा था, देखिए लास्ट सेशन का भी था, बट आज इसने एक अच्छा मूवमेंट, हमें उम्मीद थी कि आज एक अच्छा मूवमेंट हो सकता है because price action lower time frame पर भी एक सही दिख रहे थे। इसके अलावा देखिए एक हमारी ये ग्रीन वाली कैंडल है, जैसे ये वाली, यहाँ से प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिर गया था, मतलब ये लास्ट पॉजिटिव कैंडल थी, उसके बाद मार्केट नीचे आ गई थी और यहाँ से फिर ये ग्रीन वाली कैंडल फॉर्म हुई। अब अगर इसको नीचे जाना है तो इस ग्रीन वाली कैंडल का है ही नहीं, तो फिर इसका लो ब्रेकआउट होना चाहिए। लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए, अभी थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर भी हम लोग चलेंगे। एक्चुअली जो यहाँ पर ट्रेड अपने एग्जीक्यूट हुए eight fifty seven point seventy five या eight fifty eight point forty five, इस रेंजेस के पास में उन्होंने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और अप साइड की जो आप ब्लैक लाइन देख रहे हो वहाँ पर अपने टारगेट्स। ये हमारा एक दिन पहले का ट्रेड है जब हमने ऑटो सेक्टर के महिंद्रा एंड महिंद्रा को ट्रेड किया था। बहुत अच्छा ट्रेड था, इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर आपको देखना चाहिए। प्रीवियस डे की या सेम डे की नाइन फिफ्टी, नाइन फिफ्टीन की कैंडल कर लो, प्रीवियस डे की थ्री ट्वेंटी फाइव की कैंडल के हाई से कैसे हमने टारगेट्स निकाले थे और किस तरह से एक रिट्रेसमेंट को, एक अप साइड के बड़े से मूव के बाद में रिट्रेसमेंट को कैसे ट्रेड कर सकते हैं, ये चीज़ हमने उस वीडियो में दिखाई है। ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं जल्दी से, अपने क्वांटिटीज़ कितनी थी, एंट्रीज, स्टॉप लॉस, टारगेट, ये सब कुछ और प्रॉफिट्स वगैरह देखने के बाद में एक एक चीज़ एनालाइज करेंगे। सो यहाँ से सबसे पहले पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल आज का जो हमारा प्रॉफिट है थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट है, which is enough intraday sessions के अकॉर्डिंग काफ़ी है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का प्रॉफिट है। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा। आप लोग देखते हो बट लाइक भी नहीं करते हो, ना ही इसको कमेंट करते हो, सो थोड़ा सा अप्रिसिएशन हमको मिलता है। नेक्स्ट वीडियो में आपको हमारा और भी ज़्यादा एफर्ट इसके अंदर देखने को मिलेगा। हम कोशिश करेंगे और भी अच्छी तरह से समझाएंगे। क्वान्टिटीज़ आप देख सकते हो, थाउजेंड क्वान्टिटीज़ को हमने यहाँ पर बाई किया था, इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। सो बाइंग है थाउजेंड क्वान्टिटीज़ के साथ में एंड स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था eight fifty four point sixty five exact जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे थे एट फिफ्टी फाइव से पहले का जो स्विंग लगा था वही मेरा आज का स्टॉप लॉस था। प्रॉफिट eight seventy one point four zero पर हमने प्रॉफिट्स बुक कर लिए थे। सो ट्रेड हमारा उस जगह पर अपना फिनिश, फिनिश हो चुका था। थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का प्रॉफिट है।
और अभी चल करके देखेंगे कि क्या ओवरऑल क्या था आज के मार्केट में। हम डे टाइम फ्रेम के ऊपर हमने दो दिन ट्रेड नहीं किया, उसकी भी अपनी रीजंस अपनी वजह है। आज हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो उसको हम लोग एनालाइज करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्रीज के कुछ पैटर्न्स हम आपको बताएंगे आज के दिन। थ्री कैंडल्स के होते हैं बेसिकली, उनको मॉर्निंग या इवनिंग स्टार के नाम से आप लोग जानते होंगे, उसको और अच्छी तरह से डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं। आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड करने के पीछे का रीज़न क्या था हमारा, जैसे यहाँ पर आपको हमने एक सिस्टम बताया था आईसीआईसीआई को ट्रेड करने के पीछे का रीज़न क्या था। जैसे डे टाइम फ्रेम पर हम लोग देखेंगे, हमने आपको एक सिस्टम बताया था और इसको लेकर के अभी भी काफ़ी अच्छी तरह से इसके अंदर कुछ कुछ चीज़ें हमने और ऐड करने की कोशिश की है। बेसिक सी अगर एक चीज़ हम बताएं आपको तो इसमें सिंपल ये होता है कि प्राइस का ब्रेकआउट एक्चुअली नहीं होता, डाइवर्जेंस होते हैं पूरी तरह से कि प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हुआ है बट वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। सेकेंड डे में वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए। इसको समझिए कि प्राइस अभी भी हमारी प्रीवियस डे की रेंज के अंदर ही रुका हुआ है, ये देखिए, बट जो वॉल्यूम है इन्होंने कल की वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट कर दिया। अब क्या है, प्राइस को मूव होने के लिए क्या चाहिए, उसको वॉल्यूम चाहिए होंगी, वॉल्यूम ऑलरेडी एक दिन पहले आ चुकी हैं, तो अब क्या है, हम लोग ब्रेकआउट के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। यहाँ पर जस्ट एक छोटी सी चीज़ आपको करनी, ट्रेंड एनालिसिस करनी है, प्राइस में मूवमेंट्स क्या होंगे। यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ भी जा सकता है, ये नीचे की तरफ भी जा सकता है, यहाँ से ब्रेक इनसाइड भी हो सकते हैं। बस ट्रेड करने से पहले छोटी सी चीज़ देखनी और लेवल्स हमने यहाँ से मिल जाते हैं, ठीक है। अब देखिए आईसीआईसीआई बैंक के अंदर हम इस चीज़ को क्यों आपको समझा रहे हैं कि देखिए इसमें सेम कंडीशन ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब को हुई है। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब को देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, ये एक बड़ी सी कैंडल आपकी बनी और अगले दिन इसके वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए, बट प्राइस का तो ब्रेकआउट हुआ नहीं। अब हमें चाहिए था कि प्राइस के ब्रेकआउट के साथ हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था और आईसीआईसीआई बैंक का ट्वेंटी सेवेंथ फेब से पहले की जो ट्रेंड एनालिसिस थी, यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस एरिया है। अगर उसका ब्रेकआउट में मिल जाता है ना तो बहुत से ऑर्डर एग्जीक्यूशन यहाँ पर पेंडिंग पड़े हुए हैं, बहुत अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल जाएगा। बहुत अच्छी एक अपॉर्चुनिटी बन रही थी जिससे कि हम लोग आईसीआईसीआई बैंक के अंदर एक अच्छा मूव कैच कर सकते थे। अभी क्लियर है ना, समझ में आया कि इस एक कैंडल के ब्रेकआउट का मूव हमें जस्ट चाहिए था और हमें बाई करना है क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक के अंदर के जो मूव्स हैं प्रीवियस सपोर्ट्स को देखते हुए और अभी की मार्केट को देखते हुए हमें इसके अंदर बाइंग करनी थी। अब देखिए अपने पास ये लेवल आ गया, या आप इतने सारे लेवल्स ना लेते हुए भी हम छोटे से कुछ एक पॉइंट्स ले लेते हैं। चलिए ये ब्लैक वाली लाइन हम ले लेते हैं। अब हमें इस ब्लैक वाली लाइन के ऊपर बाई करना है। अब देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर क्या करना है, हमें जस्ट ट्रेड्स जो अपने एग्जीक्यूट करने हैं इस ब्लैक वाली लाइन के अप साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करने हैं। अभी जो हमने आपसे बताया कि पिछले दो दिन से हम इसको ट्रैक कर रहे हैं बट इसके अंदर हमें कंफर्मेशंस नहीं मिल रहे हैं। सो यहाँ पर भी देखिए नाइन फिफ्टीन की एक बड़ी सी कैंडल बनी और यहाँ से प्राइस फिर हमारा नीचे गिर गया और इसके अगले दिन भी सेम कंडीशन, प्रीवियस डे का जो हाई है ना उसके ऊपर मार्केट नहीं निकल पा रही है, या फिर जब इस ब्लैक वाली लाइन को प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ब्रेक कर रही है तो कुछ मूवमेंट हमें समझ में नहीं आ रहा है बिकॉज रेजिस्टेंस यहाँ पर सेफ रहे हैं, रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हो रहा है। हालांकि प्राइस का ब्रेकआउट गया है, यही चीज़ तो हम बोल रहे हैं कि स्टॉप लॉसेस हमें देखने को मिल जाएंगे क्योंकि यहाँ पर जितना भी रिटेल ट्रेडर्स के ऑर्डर्स लगे हुए हैं जो भी होल्ड कर रहे हैं ना, यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस लगा करके काम कर रहे हैं।
तो एक अच्छा साफ सुथरा मूवमेंट, बड़ा मूवमेंट अगर हमें देखने को मिल गया तो हम इनके स्टॉप लॉस लेने का मौका मिल जाएगा और फिर यहाँ से एक अच्छा ट्रेड हम लोगों को देखने को मिल सकता है। ओके, सो जैसे ही प्राइस ने थर्ड की ओपनिंग दी, इसने क्या किया ना, 9:15 की कैंडल का हाई ब्रेक कर दिया था वॉल्यूम के साथ में। अब देखिए ये तो ब्रेकआउट हुआ है बाद में, लेकिन इसके पहले जब हम आ जाते हैं 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, तो देखिए किस तरह से हमने यहाँ पर एनालिसिस की है अपनी। आपको पहले भी हमने बता, बता रखा है कि 9:45 की कैंडल क्या इंपॉर्टेंट, कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन की 9:15 की कैंडल का जस्ट हाई मार्क कर लेंगे तो देखिए नाइन फिफ-, 9:45 की कैंडल का हाई भी लगभग लगभग उसी जगह पर है। हमारे लिए ये दो जोन्स बन गए थे, क्योंकि प्राइस ने क्या किया था, इस एक जगह पर हमारे ब्लैक वाली लाइन के नीचे इसने अच्छे खासे रेजिस्टेंस बनाया यहाँ पर, और इन रेजिस्टेंसेस का कर दिया ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ। ये रेजिस्टेंस बनाया अपसाइड की तरफ और मार्केट यहाँ से जैसे इसने इसको ब्रेकआउट किया इस एक जगह से, यहाँ पर जो हमने टाइम फ्रेम यूज़ किया 3 मिनट्स का यूज़ किया था, बिकॉज 5 मिनट पर जो वॉलेटिलिटी है वो ज़्यादा थी, सो हम और छोटे टाइम फ्रेम पर आ गए और यहाँ से हमने एनालिसिस की। वॉल्यूम्स को जब हम देख रहे हैं कि इसके अंदर जो रेड कलर की वॉल्यूम्स आ रही हैं, जो नेगेटिव वे की वॉल्यूम्स हैं वो कम हो रही हैं, प्राइस नीचे की दिशा में है और यहाँ से जब प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है तो मूवमेंट्स अच्छे देखने को मिल रहे हैं। तो जैसे ही प्राइस ने इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर जाकर के मूवमेंट करना शुरू किया ना, बस हो गया, वो कंफर्म है। कंफर्म इन द सेंस कि अब यहाँ से हम लोग रिस्क ले सकते हैं, जाने को तो स्टॉप लॉस तो उस दिन भी जा सकता है, लेकिन एनालिसिस के अकॉर्डिंग अब हम लोग यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं अपना। सो हमने क्या किया ना, जस्ट इस स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाया और इस लाइन के पास में अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। और टारगेट्स हमने कहाँ पर रखे थे अपने, जो हमारी डे टाइम फ्रेम का एरिया था जिसका हमने हाई और क्लोज मार्क किया। यहाँ पर हमने इस जगह पर आकर के अपने सारे जितने भी प्रॉफिट्स थे सारे के सारे प्रॉफिट्स बुक कर लिए। तो अभी समझ में आना बिल्कुल सिंपल था, डे टाइम फ्रेम के ऊपर प्राइस का ब्रेकआउट नहीं है, वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट हो चुका है। अब हमें एक ऐसा दिन डिफाइन करना है जिस दिन हम इसमें ट्रेड अपना एग्जीक्यूट कर सकें। हमें मौका मिला, हमने यहाँ से अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। दैट्स इट, इतनी सिंपल सी चीज़ थी। अभी देखिए इसके अंदर हम आपको कुछ एक फॉर्मेशंस बताएंगे। जैसे 3 कैंडल्स की एक फॉर्मेशन होती है, उस फॉर्मेशन को एक एक करके हम डिफाइन करेंगे। 3 पार्ट होंगे, 3 इन द सेंस के ए बी सी करके 3 पार्ट होंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। क्यों इस चीज़ को आज हम क्यों बताएंगे, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक के अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमने सिंपली इस फॉर्मेशन का यूज़ किया। हालांकि नाइन फिफ्टी, नाइन फोर्टी फाइव का भी इसके अंदर हमने मर्ज किया, 945 का भी यूज़ किया, बट इस फॉर्मेशन को देखेंगे। सिंपली इस फॉर्मेशन को आप लोग देखते होंगे मार्केट में जो नॉर्मल लैंग्वेज होती है प्राइस एक्शन की, उसमें इसे मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार के नाम से जानते हैं। हम जो इसको पढ़ते हैं उसको रैक्स, अब नाम से कुछ ऐसा होता नहीं कि नाम चेंज कर दिया तो क्या हो गया, बेसिकली है ये वही, लेकिन अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग हमने जिस तरह से इसके अंदर यूज़ किया है, वॉल्यूम्स को जैसे हमने इसके अंदर ऐड किया है और कई मायने में कुछ चीज़ें हमने फ़िल्टर की हैं, तो उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो आप इसको रैक्स बोलो, आप इसको मॉर्निंग या इवनिंग स्टार बोलो, बस फोकस में ये रखना है कि इसका यूज़ क्या और कैसे हमें इसको एनालाइज करना है, कैसे इसे फाइंड करना है, इस चीज़ को देखने को समझने की कोशिश करेंगे आज के वीडियो में। क्योंकि हम कभी भी ये नहीं कहते, ऑप्शंस वगैरह को हम प्रमोट नहीं करते। जो आप देखते हो कि हर जगह जिसको देखो वही option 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 option. नहीं, अगर कोई करना भी नहीं चाह रहा है ना ऑप्शन, तो एक लास्ट टाइम में आकर के ऐसा उसका माइंडसेट बन जाता है कि यार ऑप्शन के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। इस तरह की हवा चल रखी है मार्केट में। और एक ट्रेडर भी बेचारा क्या करे, उसको तो ऑप्शन ट्रेडिंग करने के अलावा और कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा गया, तो वो क्या करे, घूम फिर के वो ऑप्शन के पास ही जाता है। और मार्केट में जितने भी लोग हैं सारे लोग बस इस चीज़ का फ़ायदा उठाने में लगे हुए हैं। ब्रोकर से लेकर के इंस्टीट्यूशंस भी हैं, जितने भी ट्रेनर्स हैं सारे के सारे, नहीं किसी को परवाह है कि कोई ट्रेडर है, कोई किसी किसी की क्या परिस्थिति है, क्या कंडीशन है, किसी को कोई इसकी इस बात की कोई परवाह नहीं है। बस हाँ ऑप्शन करो, बड़ा अच्छा है, ढाई हज़ार लगा के ढाई लाख बनाओ। तो इस चीज़ को अपने लेवल पर, अपने स्तर पर समझने की कोशिश करो। Option trading is not bad, but समय से पहले या लेस एक्सपीरियंस के साथ में अगर आपने स्टार्ट किया है तो इससे बुरी कोई चीज़ नहीं है आपके लिए। तो इसका विशेष ध्यान रखिए। और अभी जो छोटी सी फॉर्मेशन हम आपको बताएं उसकी प्रैक्टिस करना और देखना कि क्या इम्पैक्ट उसका गिरता है लाइव मार्केट में, बिकॉज बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन है। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये तीन बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, इनको जस्ट समझने की कोशिश कीजिएगा। और सबसे बड़ी बात देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा नहीं, लेकिन हाँ देखिए पूरी तरह से मेंशन कर दिया है, ये आपका डिमांड जोन है। Demand zone in the sense कि आपका ऑलरेडी डिफाइंड एक एरिया होना चाहिए जिसको कि आप मार्क करके लोगे on a higher time frame. Higher time frame के मार्क किए गए लेवल्स, और आपको मालूम होना चाहिए कि आपको एंट्री लेनी किस जगह पर है। इतनी सी चीज़ क्लियर हो। आपका पहले से एक प्री डिफाइंड लेवल होना चाहिए, उसके ऊपर आपका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए, एंड थर्ड पॉइंट आपको ट्रेड एग्जीक्यूट किस जगह पर है, किस जगह पर करना है ये मालूम होना चाहिए। रैंडमली ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देना है कि बस मन हुआ ग्रीन कैंडल बन रही है चलो मार देते हैं, शॉर्ट करना है रेड कैंडल बन रही है चलो मार देते हैं। आपने जैसे शॉर्ट किया एक ग्रीन कैंडल बनी, घबरा गया, अरे निकले क्या करें, प्रॉफिट चल रहा है या लॉस हो रहा है, थोड़ा बहुत भी प्रॉफिट या लॉस देख करके डिसबैलेंस अंदर की तरफ बन जाना, इट्स नॉट अ प्रोफेशनलिज्म. एक बार अगर एंट्री ले ली तो या तो एंट्री या तो टारगेट या तो स्टॉप लॉस, अदरवाइज बीच में निकलने का कोई रास्ता होता ही नहीं है एक प्रोफेशनल ट्रेडर के लिए। So that's why be a professional trader, behave like a professional trader. जब बात करने की बारी आती है तो हम बहुत अच्छी अच्छी बात करते हैं, हम प्रोफेशनल हैं, हम मनी भी मैनेज करते हैं बहुत अच्छे, नहीं भी हम प्रोफेशनल हैं तो फिर हम अपने आप को क्या बोलते हैं कि सीख रहे हैं। एज अ स्टूडेंट हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं मार्केट में, बट ये कई हद तक सही नहीं है, क्योंकि जो भी रूल्स और रेगुलेशंस आप बना रहे हो मार्केट स्टार्ट होने से पहले, ऑन मार्केट रनिंग मार्केट सब में आग लग जाती है, नहीं रहते कहीं के। फिर नई नई स्ट्रेटजी, नए नए एक्सपेरिमेंट ऑन मार्केट। पहले हम ये करते थे कि जब हम सीखा करते थे तब तब तो शायद इतने YouTube चैनल हुआ भी नहीं करते थे, फिर भी जो एक दो होते थे तो हम ट्रेड कर रहे और उनके वीडियोस पर जाकर फॉरेक्स के जो फॉरेन कंट्रीज़ के जो चैनल्स हैं यूट्यूब पर, पहले पहले के टाइम में, काफ़ी पहले, मतलब ये मान के चलिए कि आज से प-, छः साल पहले, बहुत ज़्यादा भी नहीं, पाँच या छः साल पहले, तब तो इतने चैनल्स वगैरह नहीं थे। तो तब भी हम क्या करते थे कि हमारा ट्रेड चल रहा है और हम दूसरे के वीडियोस जा करके देख रहे हैं कि अरे कहीं कोई स्ट्रेटजी मिल जाए, कुछ मिल जाए जिसे ट्रेड एग्जीक्यूट करें। वो एक्सपीरियंस हो सकते हैं, शायद आप भी करते हो, हम ब्लेम नहीं करें कि आप करते ही होगे, लेकिन शायद करते हो, तो ये एक अच्छी बात नहीं होती है। ये हमने करने के बाद रियलाइज़ किया। और जो भी बातें हम आपको बोल रहे हैं, जो सिस्टम हम आपको बता रहे हैं, वो ऐसा नहीं है कि बस मन में आया हमने बता दिया। एक्चुअली इन सिस्टम्स को हम यूज़ कर रहे हैं, इस सिस्टम से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, इन्हीं सिस्टम्स के थ्रू अपनी रीडिंग कर रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं। हर एक चीज़ में आपको ऐसी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे आज के ट्रेड में हम इसको क्यों आज के दिन आपको पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं, एक्चुअली हम इसका यूज़ करते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करते वक्त, या यूँ कहें कि किसी भी स्टॉक के अंदर अगर हम एंट्री लें तो इन्फॉर्मेशन का यूज़ करते हैं। बेसिकली हम जिसको बोलते हैं वो रेक्स इन्फॉर्मेशन बोलते हैं, आपका जो मर्जी इसको नाम दे दो। आप इसको अभी हमने जैसा बताया, आप इसको मॉर्निंग स्टार बोल दो, इवनिंग स्टार बोल दो, बट इनका काम क्या बेसिकली ये समझने वाली चीज़ है। जो पहले से डिसाइड करके रख लो आप ऑफ मार्केट के नौ बज रहा है और पहले से डिसाइडेड है हमें किस स्टॉक में करना क्या है, कहाँ पर करना है, रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट क्या है। फिर रनिंग मार्केट में कोई एक्सपेरिमेंट, कोई डॉक्टरी उसके अंदर नहीं करनी है। जस्ट एक कोट, बड़ा प्यारा सा कोट है, plan your trade and trade your plan. जो भी आपको ट्रेड करना है पहले से प्लान कर लो और लाइव मार्केट में सिर्फ अपने प्लान को ट्रेड करोगे, दैट्स इट, कुछ नहीं, फिर इसके आगे और कुछ आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर देखिए, जिस भी जगह पर आपको एंट्री लेनी, लाइक अब हमें मालूम है कि इस एक जगह पर हमें बाई करना है या पर्टिकुलर इस एक जगह पर हमें शॉर्ट करना है, तो कैसे होगा। अब अगर हमें मालूम है कि हमें बाइंग करनी या सेलिंग करनी, तो क्या करेंगे? अगर बाई करनी तो बाई की जगह पर आप इस तरह की फॉर्मेशंस फाइंड करोगे। बेसिकली अगर इस फॉर्मेशन के थ्रू थ्री कैंडल्स फॉर्मेशन अगर आपको देखनी है, ये वाली जो अपनी फॉर्मेशन है वन टू और थ्री, इसमें वॉल्यूम के भी कुछ एक मेजर रोल्स होते हैं, तो फिलहाल अभी उसके ऊपर हम डिस्कशन नहीं करेंगे। अभी सिर्फ प्राइस आप देखिए, सिर्फ प्राइस को पकड़िए। अगर हमें बाई करना है तो वन टू थ्री इन तीन कैंडल्स को देखो, आपको बाई करना है, प्राइस सपोर्ट पर हो, सपोर्ट पर होने के बाद में प्राइस इस तरह की फॉर्मेशन बना रहा है, ये फॉर्मेशंस बन रही हैं। आप एक काम करो, जैसे ही प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल रहा है, मतलब ये जो सेंटर वाली कैंडल है इसको ब्रेक करके जब प्राइस आपको ऊपर की तरफ निकल रहा है ना, थर्ड कैंडल जैसे ही फॉर्म हो जाएगी, आप थर्ड वाली कैंडल के जस्ट क्लोज प्राइस पर अपनी एंट्री लोगे और यहाँ से सिर्फ बाई करना है। ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के बाद में फिर से हम बोल रहे हैं बाई करना है, क्लियर है, कहाँ से बाई करना है, क्लियर है। अब आपका सिर्फ एक काम बचता है, अपनी इस फॉर्मेशन को आप देखोगे और जस्ट आपको इसके क्लोज प्राइस पर अपनी एंट्री लगा देनी है और जस्ट उस वक्त का जो स्विंग होगा या फिर इस फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो भी आपका स्विंग बनेगा, यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे और टारगेट आपकी मर्जी का वन इस टू वन लेना, वन इस टू टू लेना, थ्री लेना, जो भी करना, टारगेट के ऊपर हम कोई डिस्कशन नहीं करेंगे। इसके बाद में सेकंड आता है लिमिट ऑर्डर और execution on fifty percent of the engulfing. अब देखिए यहाँ पर ये जो थर्ड वाली कैंडल आपकी बन रही है, तो सबसे पहला तो एंट्री का, क्योंकि देखिए पूरा गेम इसमें क्या है, सारा इस थर्ड वाली कैंडल का ही है।
कहाँ कहाँ पर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं अपनी इस थर्ड वाली कैंडल के अकॉर्डिंग, बस हम यही देखने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहला तो हमने देख लिया अपनी इस थर्ड कैंडल के अकॉर्डिंग सबसे फर्स्ट जो पॉइंट होता है वो होता है अपना ये क्लोज प्राइस। इसके बाद में हम लोग एक काम करते हैं ना, 50% रिट्रेसमेंट देखते हैं 50% का। कई बार होता है कि मार्केट आपकी यहाँ से अप साइड की तरफ निकल जाएगी, ऐसे करके ऊपर निकल जाएगी। हो सकता है 50% का वेट करो, प्राइस यहाँ तक ना है, थोड़ा सा रिस्की होता है। यहाँ पर टेक्निक्स होती है कि जब प्राइस यहाँ पर आया कुछ क्वांटिटीज हमने यहाँ पर लगा दी और बाकी के लिए हमने वेट किया कि अगर प्राइस यहाँ तक आएगा तो हम एग्जीक्यूट करेंगे, और अगर प्राइस यहाँ पर आए बगैर ही अप साइड की तरफ वापस से दोबारा से जाने लगता है तो सारी क्वांटिटीज़ को हम लोग यहाँ पर रख देते हैं, एग्जीक्यूशन कर लेते हैं। बट पहली जगह ये होती है ओपन प्राइस, अदरवाइज जो थर्ड वाली कैंडल है उसका जस्ट हम लोग 50% निकालते हैं, मेजर कर लेंगे उसको, और जैसे ही प्राइस 50% रिट्रेसमेंट अपना दिखाएगा हम यहाँ से टोटल क्वांटिटीज़ अपनी एग्जीक्यूट कर देते हैं और स्टॉप लॉस मेरा इस जगह पर आ जाता है। थर्ड, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि सबसे लास्ट जो पॉइंट बनता है, देखिए तीन पार्ट्स में हमने डिवाइड कर दिया इस कैंडल को, एक तो हाफ, दूसरा close price, third high. Execution हमें कहाँ करना है, अपनी ये फर्स्ट वाली जो, थर्ड वाली जो कैंडल है इसके जस्ट हाई से लेकर के 50% इसके बीच में हमारी एंट्री हो जानी चाहिए। प्रोबेबिलिटी इसके ऊपर है कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते कहाँ पर हो या किस तरह का प्रेडिक्शन है, मार्केट कहाँ तक रिट्रेस कर सकती है, है ना। लेकिन एंट्री लेनी यहीं पर है, क्लियर होना चाहिए। स्टॉप लॉस तीनों में सेम, आप जस्ट उस फॉर्मेशन के जस्ट लो पर अपना स्टॉप लॉस लगा दोगे। Enter based on the break of the candle. जैसे ही प्राइस आप मत देखोगे कि इस जगह पे ब्रेकआउट कर देगा, आप ट्रेड मार दोगे, वो रिट्रेस हो जाता है, कई केसेस में रिट्रेस हो जाएगा। और जब कभी बाई चांस मान लीजिए रिट्रेस नहीं होगा, लीव it, जाने दो उसको, छोड़ दो, अपने किसी काम का नहीं है वो। इन तीन फॉर्मेशंस को हम लोग देखते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए अपने प्री डिफाइंड लेवल पर, अपने प्री डिफाइंड एरियाज पर। एंड अब लास्ट स्टेप में इसके ऊपर हम लोग एक दो एग्जांपल्स देख लेते हैं। अब जैसे ये ए बी कैपिटल का चार्ट है, अब इसके ऊपर हम लोग मार्क कर लेते हैं आपका ये वाली कैंडल। चलिए इसको ये वाला एरिया ले लेते हैं। ये हायर टाइम फ्रेम का अपना पॉइंट बन गया। अभी रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर देखना कि मार्केट जब जब आएगी, जब जब हमारे इस वाली लाइन पर आएगी ना, यहाँ से आपको रिजेक्शंस देखने को मिलेंगे, है ना। यहाँ से प्राइस फिर से नीचे, अगेन अपसाइड फिर से नीचे गिर गए। और कल के सेशंस में, मतलब लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो अपना रहा है उसमें भी प्राइस हमारा इसी जगह पर हुआ है। अब मालूम है कि प्राइस का मूवमेंट इसी जगह से हमें देखना है एंट्रीज, और जिस दिन ट्रेड एग्जीक्यूट करना उसके एक दिन पहले से अपने ट्रेंड एनालिसिस करो और करंट मार्केट में आकर के आपको जो भी कंफर्मेशंस लेने आप अपने वो कंफर्मेशंस लो। बट हमें ये मालूम होना चाहिए कि प्राइस का जो मूवमेंट्स हमें देखना है वो इसी जगह से देखना है। अब देखिए प्राइस ने क्या किया, जैसे ही आपके लेवल को ब्रेक करके ये अप साइड की तरफ आया है, जाने दो, जहाँ जा रहा जाने दो, हमें हमारे इस लेवल पर ही चाहिए मार्केट। तो देखिए मार्केट यहाँ पर बिल्कुल आपके लाइन पर आई है, एग्जैक्ट एरिया पर, और सेम फॉर्मेशंस जो भी हमने आपको बताई हैं वो फॉर्मेशंस फॉर्म हुई। हमें इन फॉर्मेशंस का ही वेट करना है और जैसे ही प्राइस इस वाली जगह पर आएगा ना, आप एक काम करो, जो भी आपका फिफ्टी परसेंट है, जैसे यहाँ पर हम लोग फिफ्टी परसेंट देखें तो ये है फिफ्टी परसेंट हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल का, फिफ्टी परसेंट पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो और स्विंग के नीचे अपने स्टॉप लॉसेस रख दो। एस एल भी छोटा हो जाएगा, कंफर्मेशंस रहेंगी डे टाइम फ्रेम पर तो ऑलरेडी आपने मार्क किया हुआ ही है। बाकी जो फॉर्मेशंस हम लोग यहाँ पर देख रहे थे बुलिश फॉर्मेशंस भी बन गए, ट्रेड मार दो आप। तो पहली जगह तो यही हो गई आपकी। और सेकंड पॉइंट आपका क्या बनता है, क्लोज प्राइस और नहीं तो फिर हाई प्राइस। स्टॉप लॉस तीनों कंडीशंस में यही रहेगा। कई केसेस में हम देखते हैं कि प्राइस अगर आपका फिफ्टी परसेंट है तो सिक्सटी परसेंट भी अगर रिट्रेस कर रहा है, सॉरी फोर्टी परसेंट भी अगर रिट्रेस कर रहा है ना, ठीक है, मार दो आप ट्रेड, है ना। लेकिन प्री डिफाइंड एरिया हो आपका, यही एक शर्त होती है, ये एक शर्त होती ही होती है। आप इसको नहीं मानते हो वो अलग बात है कि हमने कोई भी अपनी ट्रेंड लाइन डाल दी, कोई भी सपोर्ट डाल दिया, कोई मल्टी टाइम फ्रेम का यूज़ हम नहीं कर रहे हैं, सिर्फ फाइव मिनट, फिफ्टीन मिनट, थर्टी मिनट जहाँ पर जो देखा बस बस हो गया, वो मार्क कर दिया हमने, मन हुआ मार्क कर दिया। लेकिन आपको मल्टीपल टाइम फ्रेम का यूज़ करना होगा और कम से कम दो टाइम फ्रेम रखिए, एक हायर टाइम फ्रेम का जहाँ पर आपके प्री डिफाइंड लेवल रहेंगे और दूसरा लोअर टाइम फ्रेम जिस पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। अब ये ए बी कैपिटल है, दूसरा कोई एक चार्ट ले लीजिए। अब जैसे डे टाइम फ्रेम पर चले जाएंगे हम, सबसे पहले डे टाइम फ्रेम पर जाएंगे। अब ये क्या है, अच्छा ये देखिए रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दी, सीधे इसे पॉइंट पर आ गया, अडानी पोर्ट का चार्ट। ओके, ये रिकवर भी बहुत अच्छी तरह से कर रहा है, इसके ऊपर हमें आज तक कभी बिलीव हुआ नहीं है और ना हमें कभी होगा। अब यहाँ पर देखिए क्या है, इस एक चार्ट से हम लोग देखो क्या सीख सकते हैं कि सबसे पहले तो यहाँ पर हमने टाइम फ्रेम जो लगा लिया, थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम लगा लिया। अब हमें मालूम है कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह तो यही है हमारी और हम इसी जगह से एग्जीक्यूशन करेंगे। तो कौन कौन से पॉइंट्स बन सकते हैं हमारे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए? सबसे पहली चीज़ थ्री, और उसका थ्री मिनट और फाइव मिनट दोनों टाइम फ्रेम पर यूज़ करो। फाइव मिनट का यूज़ ज़्यादा क्या करो, थ्री मिनट्स तो चलिए हम आ गए, लेकिन हम थ्री मिनट्स रिकमेंड नहीं करेंगे आपको कि आप थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर यूज़ करो। जस्ट हमें ये फॉर्मेशन समझानी है, बतानी है, अपने लेवल्स के पास में कैसे फॉर्मेशन काम करी हमें ये दिखाना है, इसलिए हम थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ गए। आप, आपको हम रिकमेंड नहीं करेंगे कि थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ जाओ, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा बड़े टाइम फ्रेम पर ही जाओ, नॉइसेस कम मिलेंगी, कंफर्मेशंस अच्छी मिलेंगी। हम भी ज़्यादातर जो ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं फाइव मिनट पर ही करते हैं, लेकिन लास्ट ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया थ्री मिनट पर किया, क्योंकि वो फिर वोलेटिलिटी का सिस्टम हो गया था, थोड़ा सा वोलेटाइल थी मार्केट, तो लोअर टाइम फ्रेम पर आ गए हम। और सेम कंडीशन यहाँ भी देखिए, आपकी दोनों कैंडल्स बन गई, कितनी जगह हो सकती है। सबसे पहला तो हम ये देख रहे हैं कि हमारी इस वाली कैंडल का जो फिफ्टी परसेंट पॉइंट है, हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। यहाँ से हम बैठे हुए हैं कि प्राइस रिट्रेस होने के बाद में अगर यहाँ तक आता है तो हम करेंगे, और नहीं तो जो सेकंड पॉइंट है वो मेरा ये क्लोज प्राइस है, हम अपने इस क्लोज प्राइस के पास में अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, और नहीं तो फिर यहाँ पर। सबसे बड़ा सवाल ये आएगा कि मार्केट तो चल चुकी है ना, तो हम लोग कुछ भी बोल सकते हैं कि हाई ओपन और ये क्लोज व्लोज तो क्या ही होगा, लेकिन मालूम होगा ना हम लोगों को कि हमें करना कहाँ से है। हम अपनी कुछ क्वांटिटीज़ के लिए वेट करेंगे यहाँ पर, जैसे ही प्राइस हमारा ओपन प्राइस पर आएगा हम हो सकता है कुछ क्वांटिटीज़ यहाँ पर मार दें, बाकी के लिए वेट करें। नहीं आ रही है तो और प्राइस वापस से बिना मेरी जगह पर आए बगैर प्राइस अगर अपसाइड की तरफ जाए तो सारी क्वांटिटीज़ हम अपसाइड की तरफ मार देंगे। ये तो लाइव मार्केट कितने सारे ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किए हैं, लाइव ट्रेड के ही तो वीडियोस भरे पड़े हैं चैनल पर, उसमें देखिए एक एक चीज़ कितने आराम से इत्मीनान से हम यूज़ कर रहे हैं, यूज़ और आपको समझा भी रहे हैं। छोटी सी चीज़ है, इसका यूज़ करो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है इसकी प्रैक्टिस करने की कोशिश करो। कुछ अगर डाउट है, कुछ क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में लिख दो, उसका हंड्रेड एंड वन परसेंट हम रिप्लाई करेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, जो भी ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करेंगे हम आप लोगों को इन्फॉर्म कर देंगे। So thanks and we will meet again.